Hello friends, welcome to my channel happiness with Prachi. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ मेरी दो साल के बेटे का मॉर्निंग रूटीन। रुद्र सुबह सात बजे से साढ़े सात बजे के बीच में कभी भी जग जाता है और जगने के बाद में सबसे पहले मैं उसे देती हूँ वो है पानी। अभी मैं तो इसे नॉर्मल पानी दे रही हूँ, सर्दियों में इसे गुनगुना पानी देती थी बट इसे गुनगुना पानी पसंद नहीं, ये ठंडा पानी ज़्यादा पसंद करता है तो फिर मैंने इसे गुनगुना ही दिया है।
भगवान। अब मम्मा को गुड मॉर्निंग और आई लव यू मम्मा। आ जाओ। दूध ले आई मम्मा मम्मा आ जाओ पोटी करने। अब मैं इसको पोटी करने लेके जा रही हूँ।
पानी पीने के बाद में मैं इसे वॉशरूम लेके जाती हूँ। ये पी और पोटी मोस्ट ऑफ़ टाइम एक साथ कर लेता है बट जिस दिन ये नहीं करता उस दिन ये दूध पीने के बाद में मैं इसे पोटी ज़रूर करवाती हूँ। एंड आप लोगों को बता दूँ, रुद्र कम्प्लीटली पोटी ट्रेन है और आप लोगों को देखना है कि मैंने किस तरीके से रुद्र को पोटी ट्रेन किया तो आप मेरा वीडियो देख सकते हो, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूँगी। एंड अभी मैंने इसको ब्रश भी करवा दी, इसका फेस क्लीन कर दिया और यहाँ पे मैं इसके लिए दूध बना रही हूँ। और आज मैं इसको दूध बॉर्नविटा वाला बना रही हूँ और इसके लिए मैंने एक गिलास दूध में थोड़ी सी चीनी ऐड की और बॉर्नविटा ऐड किया है। और यहाँ रुद्र को मैं दूध लेके आ गई और इसके डे की starting most of time milk से ही होती है। बहुत रेयरली मैं इसे ब्रेकफास्ट से स्टार्टिंग करती हूँ। सबसे पहले मैं इसे मिल्क ही देती हूँ और यहाँ पे मैं एक्सरसाइज कर रही थी, इससे तो इसने देख लिया तो ये भी एक करने के लिए आ गया। ये मोस्ट ऑफ़ चीज़ें जो मैं देखती हूँ ना वो ही स्टार्ट कर देता है। मुझे म्यूजिक के साथ एक्सरसाइज करना पसंद है और इसे पता चल गया मैंने म्यूजिक चला रखा है तो देखो अभी उसे छोड़ के ये डांस करना स्टार्ट कर रहा है। तो मैं साथ में बेड भी बना रही हूँ, सफाई भी कर रही हूँ और म्यूजिक भी सुन रही थी। एंड इस टाइम पे रुद्र मेरे साथ इंगेज रहता है। अभी टाइम हो रहा है एट थर्टी और मैं यहाँ पे रुद्र की मसाज कर रही हूँ। इसे बिल्कुल भी पसंद नहीं मसाज करवाना। जब ये छोटा था तब तो ये अच्छे से मसाज करवा लेता था, पर जब से ये बड़ा हुआ है बिल्कुल भी मसाज नहीं कराता। और विंटर में तो मैंने इसकी मसाज वैसे ही नहीं की, तो अभी समर आ गए थे तो मुझे लगा कि मैं थोड़ी बहुत इसकी मसाज कर लूँ। हम एक माँ होते हैं ना, माँ को ऐसा लगता है थोड़ी बहुत भी मसाज कर ले, चलो हो गया, कुछ नहीं से कुछ ही अच्छा। अभी मैं इसके लिए ब्रेकफास्ट बनाने के लिए आ गई और ब्रेकफास्ट में मैं आज इसके लिए बना रही हूँ बीटरूट डोसा, जिसके लिए मैंने यहाँ पे फोर टेबल स्पून, आप लोग अगर छोटे से बेबी के लिए बना रहे हो, सिंगल के लिए बना रहे हो तो आप फोर टेबल स्पून यहाँ पे सूजी ले सकते हो। मैंने यहाँ पे थोड़ी सी ज़्यादा लिए है, सिक्स लिए, क्योंकि मैं अपने लिए भी बना रही हूँ। और मैंने थ्री टेबल स्पून यहाँ पे दही ऐड किया है और थोड़ा पानी ऐड करके इसका बैटर बना लिया। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बीटरूट, पी, अनियन ऐड किए। आप जो भी वेजीज ऐड करना चाहो वो ऐड कर सकते हो और चाहो तो सिंपल बीटरूट का भी बना सकते हो क्योंकि ये टेस्टी ही बनता है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ, ब्लैक पेपर ऐड की है और थोड़ी सी रेड चिल्ली पाउडर ऐड किया बस। एंड इसकी कंसिस्टेंसी मैं नॉर्मल रखती हूँ, ज़्यादा थिन नहीं करती हूँ। और ये बैटर मैंने इसे जब मिल्क बनाने आए थे उस वक्त मैं इसे भिगो के चली गई थी, क्योंकि जितनी देर ये ज़्यादा भीगता है उतना अच्छा बनता है। पर आप लोग अगर क्विकली बना रहे हो तो एटलीस्ट ट्वेंटी मिनट्स तो इसे भीगने दीजिए, उसके बाद में ही आप इसे बनाइए। यहाँ पे मैंने तवे पे घी ऐड किया है और मैं इसे हमेशा लो फ्लेम पे ही सिकने देती हूँ। साइड में मैं अपने एक्स्ट्रा वर्क कर लेती हूँ क्योंकि ये सिकने में टाइम लेता है। पर जब हम हाई फ्लेम पे करते हैं तो क्या होता है, ये सिक तो जाता है बट अंदर से कच्चा रहने के पूरे चांसेज होते हैं, क्योंकि बाहर की जो स्किन होती है इसकी वो तो हमें लग रही होती है कि वो सिक गई, बट क्या होता है अंदर से वो कच्चा रह जाता है। तो मैं हमेशा इसे लो फ्लेम पे ही सेकती हूँ और साइड में अपना एक्स्ट्रा वर्क कर रही होती हूँ, क्योंकि अगर मैं खड़े होकर सेकूँगी तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, तो इरीटेशन होने लग जाता है, तो इतना टाइम नहीं होता हमारे पास। और अभी मैंने इसकी प्लेट में इसके लिए टोमेटो ऐड किया है, मखाने ऐड किए और कैस्ट्रियो ऐड किया है। मखाने और कैस्ट्रियो बहुत कम खाएगा तो मुझे इसे दिन भर में खिलाना होता है। अगर ये नहीं खाता ब्रेकफास्ट में तो ये जब खाता है मैं तब उसे खिला देती हूँ। एंड ब्रेकफास्ट में बाद में थोड़ी देर खेल रहा है, खेलने की एक्टिविटी कोई भी इसकी फ़िक्स नहीं। अगर मुझे टाइम होता है इस टाइम मैं इसको लेके बैठ जाती हूँ, मेरे पास टाइम नहीं होता तो मैं इसे खुद से खेलने के लिए इस टाइप की एक्टिविटीज़ दे देती हूँ। कभी ये मेरे आगे पीछे घूम रहा होता है तो इस टाइम का बिल्कुल भी फिक्स नहीं है कि ये सेम चीज़ करे, इसके हर दिन का डिफरेंट होता है। अभी टाइम हो रहा है इलेवन ओ क्लॉक और रुद्र यहाँ पे नहा के आ गया। अब मैं इसे रेडी कर दूँगी। नहाने के बाद में थोड़ी देर खुद से खेलता है, तब तक मैं इसका मिड मॉर्निंग स्नैक जो भी मुझे देना होता है वो मैं इसे तैयार कर लेती हूँ। और ये टाइम हो रहा है इलेवन फिफ्टीन और यहाँ पे मैं इसे मिड मॉर्निंग स्नैक दे रही हूँ। आज मैं मिड मॉर्निंग स्नैक में बूंदी वाला रायता दिया जिसमें मैंने ओनली नमक ऐड किया। आप इसमें ब्लैक पेपर एंड जीरा पाउडर ज़रूर ऐड कीजिए, उससे टेस्ट और ज़्यादा अच्छा हो जाता है। पर इसे पसंद नहीं तो मैं इसे प्लेन ज़्यादा देना पसंद करती हूँ। और अभी समर आ गए तो आप दही एक अच्छा ऑप्शन आप मिड मॉर्निंग स्नैक में बच्चों को दे सकते हो। और मैं इसे लंच में बिल्कुल भी नहीं देती, क्योंकि अगर मैं लंच में देती हूँ तो फिर ये लंच स्किप हो जाता है, फिर ये दही खाता है और चीज़ नहीं खाता।
तो यहाँ अभी हम लोग नहा के आ गए। नहाने के बाद में मैं थोड़ी देर के लिए इसको लेके बैठी हूँ पढ़ने के लिए, और ये अपनी नोटबुक खोल रहा है। मैं इसको लिखना सिखा रही हूँ आजकल, क्योंकि ये पेन नहीं पकड़ना जानता, ये बोलने में मोस्टली चीज़ें सीख गया, बट अभी से लिखना नहीं आता, तो बस उसी की प्रैक्टिस करते हम लोग साथ में बैठ के। मेरा बेटा की पहले पेन सही से पकड़ो, यहाँ से पकड़ो बेटा, अच्छे से पकड़ो और ऊपर से पकड़ो, अच्छी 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 अच्छी, ऐसे पकड़ो यहाँ, अच्छी अच्छी। एक पॉइंट से यहाँ तक हम कैसे लेके जाते हैं, ऐसे ही ऐसे। अब करके बताओ मम्मा को आप। गुड। और ऐसे करो जिग जिग, ऐसे करके बताओ।
जिग जिग वाली लाइन बाबू, जिग जिग।
इसे एक्टिविटी में बिज़ी करती हूँ और तब तक मैं इसका लंच तैयार कर लेती हूँ। लंच में मोस्टली वही देती हूँ जो हम लोग खा रहे होते हैं। तो अभी मैंने इसके लिए पनीर ऐड किया है, राइस ऐड किया है, रोटी ऐड की है और सब्जी ऐड की आलू आलू चने की। तो मोस्टली वही होता है जो हम लोग खा रहे होते हैं। मैं इसके लिए स्पेशल कुछ भी नहीं बनाती हूँ, तो ये भी वही खाता है जो हम लोग खाते हैं। दोस्तों, अगर आप लोगों को मेरा चैनल पसंद आता है, मेरा वीडियो पसंद आता है, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए। मुझे आप लोगों के सपोर्ट की ज़रूरत है। मुझे बताइए कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा।